हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका learn hub यूट्यूब चैनल में। अगर आप स्टूडेंट हैं और पढ़ाई करते हैं तो अभी इस चैनल को सब्सक्राइब करें।
मेरा नाम है रोहित गुप्ता और आप लोगों के लिए मैंने एक नया कोर्स स्टार्ट किया है जो कि है cutting process and machining tools. तो इस पूरे कोर्स में मैं आपको थ्योरी और न्यूमेरिकल दोनों चीज़ें पढ़ाने वाला हूँ। तो इसीलिए ये कोर्स कंप्लीट कोर्स होगा Metal कटिंग का और Machining Tools के लिए। तो ये कोर्स किस किस कहाँ ज़रूरी पड़ता है, तो ये मेन production का कोर्स है। तो ये गेट, जो भी student Gate mechanical, Gate production and industrial engineering और ई एस ई मैकेनिकल की प्रिपरेशन कर रहा है, उन लोगों के लिए ये कोर्सेस बहुत ज़रूरी है। तो अगर आपने ये कोर्स ज्वाइन कर, करेंगे तो आप production के इस टॉपिक में सारा कुछ सीख जाएंगे। तो इसीलिए इस कोर्स को ज़रूर ज्वाइन कीजिए। और इसके पहले मैंने दो कोर्सेस और बनाए थे, जो कि पहला कोर्सेस था Welding का, दूसरा था कास्टिंग का। तो वो दोनों कोर्स भी आप ज़रूर ज्वाइन कीजिए। ये तीसरा कोर्स है। इसके बाद एक कोर्स और बचेगा जो कि होगा Metal फॉर्मिंग का। अगर आपने ये चार और एक कोर्स और होगा अनकन्वेंशनल Machining का, ये पांच कोर्स अगर आपने मेरे कर लिए तो आपका production टॉपिक मैकेनिकल स्ट्रीम में और production industrial engineering में production टॉपिक पूरा कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाहर आपका कोई क्वेश्चन नहीं आएगा। ए, आपका स-, इसके बाद जितने ज़्यादा से ज़्यादा आप न्यूमेरिकल सॉल्व कर सकते हैं अपने आप से, उसको कीजिए। और कहीं भी कोई भी प्रॉब्लम आए तो मुझे कमेंट कीजिए। तो ये है इस कोर्स का lecture नंबर वन, और इस lecture में मैं आपको इंट्रोडक्शन और कुछ इनपुट पैरामीटर्स के बारे में बताने वाला हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पहला है Metal कटिंग। तो इस Metal कटिंग में से गेट में मैकेनिकल में तीन से पाँच नंबर का टोटल आता है। तो सबसे पहली बात Metal कटिंग। तो Metal कटिंग के लिए डिफरेंट डिफरेंट ऑपरेशंस की क्यों ज़रूरत पड़ी, सबसे पहले हम लोग ये जानते हैं। तो जैसा कि आप जानते हैं कि Metal बहुत ही हार्ड होता है। कुछ Metal होते हैं जो सॉफ्ट होते हैं, जैसे कि हो गया पोटेशियम और मैग्नीशियम, वो चाकू से काटे जा सकते हैं। लेकिन मोस्ट ऑफ द Metal जो होते हैं वो हमारे कठोर होते हैं, मतलब बहुत ही हार्ड होते हैं। तो उसको कटिंग करने के लिए हमें स्पेसिफिक ऑपरेशन और स्पेसिफिक टूल की ज़रूरत पड़ती है। तो वही स्पेसिफिक ऑपरेशन और उसमें यूज होने वाले टूल्स के बारे में हम लोग इस यहाँ पर पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले ये जानते हैं Metal कटिंग ऑपरेशन जो होता है वो सेकेंडरी manufacturing प्रोसेस कहते हैं उसको। क्यों सेकेंडरी बोलते हैं, प्राइमरी किसे बोलते हैं? मैंने आपको कास्टिंग का जब lecture बताया था तो उसमें पढ़ाया था कि कास्टिंग को प्राइमरी manufacturing प्रोसेस बोलते हैं। क्या बोलते हैं? कास्टिंग को प्राइमरी manufacturing प्रोसेस, ठीक।
क्यों? क्योंकि देखिए, जब भी आप सबसे पहले क्या करेंगे, किसी मेटल को मोल्ट मोल्टन स्टेट में कन्वर्ट करके उसको सॉलिडिफाई करके एक डिज़ायर शेप में ढाल लेंगे, तो सबसे पहला ऑपरेशन आप जो कर रहे हैं वो है कास्टिंग। तो इसलिए इसको बोलते हैं प्राइमरी manufacturing प्रोसेस। अब देखिए, जब कास्टिंग हमारी बन के आ गई तो जो कास्टिंग होती है वो फिनिश नहीं होती है। कैसी फिनिश नहीं होती है, तो उसको फिनिश करने के लिए और एग्जैक्ट शेप में कन्वर्ट करने के लिए हम लोग जो ऑपरेशन करते हैं वो मेटल कटिंग का करते हैं। मतलब उसमें कई सारे ऑपरेशन करते हैं। जैसे मान लीजिए कोई मेटल थोड़ा सा बाहर निकल आया, उसको हटा दिया थ्रेड, तो उसको हम कटिंग के द्वारा हटा देते हैं। तो ये सब ऑपरेशन मेटल कटिंग के अंदर आते हैं। इसलिए कास्टिंग के बाद हम लोग इसको करते हैं, इसीलिए इसको हम लोग सेकेंडरी manufacturing प्रोसेस बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सेकेंडरी manufacturing प्रोसेस। देखिए, और आप जब किसी चीज़ को काट रहे हैं, मान लीजिए आपका ये एक सैंपल है जो कि कास्टिंग से बन के आया है। अब कास्टिंग से ऐसा बन के आया है कि ये थोड़े से जो मेटल डिज़ायर शेप हमारा स्क्वायर होना चाहिए, लेकिन स्क्वायर के बाद ये एक्स्ट्रा मटेरियल आ गया है। तो अब हमें सेकेंडरी manufacturing प्रोसेस हम लोग करेंगे मेटल कटिंग। तो मेटल कटिंग से ये सारे जो पार्ट हैं उसको हम काट के बाहर निकाल देंगे और हमारा डिज़ायर शेप का प्रोडक्ट जो स्क्वायर शेप का है वो हमें मिल जाएगा। तो जब हम इसको हटाएंगे तो ये जो मटेरियल है, ये जो हट के निकला है, ये हमारा वेस्ट मटेरियल हो जाएगा। क्या हो जाएगा? वेस्ट मटेरियल। तो इसीलिए हम इसको बोलते हैं लॉस ऑफ मटेरियल प्रोसेस। मतलब इस प्रोसेस में हमारा जो मटेरियल है उसका कुछ ना कुछ लॉस हो जाता है, ठीक है। और, और इसको बोल सकते हैं मटेरियल रिमूवल प्रोसेस। मतलब इससे हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, मटेरियल को रिमूव कर रहे हैं, तो इसलिए हम इसको बोलते हैं material removal process. I hope कि आप लोग समझ गए होंगे मेटल कटिंग ऑपरेशन क्या होता है। तो मेटल कटिंग ऑपरेशन को तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है। पहला पार्ट है जिसमें हम लोग पढ़ेंगे मैकेनिक्स ऑफ मेटल कटिंग, मतलब कि जो मेटल कटिंग होती है वो किस प्रकार से होती है, वो हम लोग इस पूरे पार्ट में डिस्कस करेंगे कि कौन-कौन से फोर्सेस लगते हैं, कैसी क्या वेलोसिटी होती है, क्या एंगल होते हैं, वो सब हम लोग मैकेनिक्स ऑफ मेटल कटिंग में पढ़ेंगे। दूसरा है machining operation with different machine. देखिए, बहुत सारी मशीन्स होती हैं, जैसे शेपर हुआ, प्लानर हुआ, milling हुआ, grinding हुआ, drilling हुआ। तो इन सभी ऑपरेशन सभी मशीनों से हम लोग मेटल कटिंग ही करते हैं। तो डिफरेंट डिफरेंट ऑपरेशन के लिए डिफरेंट डिफरेंट मशीन्स का यूज होता है। तो देखिए, एक तो यहाँ इन दोनों पार्ट में एक होता है कन्वेंशनल Machining, दूसरा होती है अनकन्वेंशनल Machining. तो कन्वेंशनल Machining क्या होती है? कन्वेंशनल Machining होती है जिसमें टूल और वर्क पीस आपस में कांटेक्ट में आए। देखिए, अगर आपको किसी चीज़ को काटना है, मान लीजिए इस वर्क पीस को काटना है, तो जब तक ये ये टूल है तो ये टूल जब तक इसके कांटेक्ट में नहीं आएगा तब तक ये नहीं कटेगा। ये हमारा कहता था कन्वेंशनल प्रोसेस। मतलब कन्वेंशनल प्रोसेस में जो टूल और वर्क पीस हमेशा कांटेक्ट में आने चाहिए, तभी आप वर्क पीस को टूल की सहायता से काट सकते हैं। तो ये हो गया आपका कन्वेंशनल प्रोसेस। और अनकन्वेंशनल Machining में क्या होता था, आप बिना टूल और वर्क पीस को आपस में कांटेक्ट किए हुए Machining कर सकते हैं। तो ऐसे जो, ऐसी जो Machining होती है वो आती है पार्ट थर्ड में, जो उसको कहते हैं अनकन्वेंशनल Machining. तो इस कोर्स के बाद मैं अगला कोर्स अनकन्वेंशनल Machining का ही लाऊंगा। तो इस पूरे कोर्स में मैं हम लोग पार्ट वन और पार्ट टू के बारे में ही पढ़ेंगे, मतलब कन्वेंशनल Machining के बारे में पढ़ेंगे। तो इसमें याद रखिएगा, इस पूरे कोर्स में जो भी हम लोग बात करेंगे उसमें टूल और वर्क पीस आपस में कांटेक्ट में आएंगे तभी Machining होगी। ठीक है, आई होप कि आप लोग इतना समझ गए होंगे। तो चलते हैं नेक्स्ट में, देखते हैं यहाँ पे क्या लिखा हुआ है। यहाँ पे लिखा हुआ है metal cutting is the process of material removal unwanted material from the work piece in the form of chips. तो सबसे पहले ये जानिए कि ये जो वर्क पीस था, मान लीजिए यहाँ पे मैं फिर से बना देता हूँ, ये यहाँ पे देखिए ये एक वर्क पीस था, यहाँ पे ये एक एक्स्ट्रा मटेरियल निकला हुआ था, अनवांटेड मटेरियल था। ये कैसा है, हमें ये मटेरियल नहीं चाहिए, लेकिन ये हमारे वर्क पीस में था। तो हम लोगों ने टूल लिया, टूल ये टूल ले लिया। अब इस टूल से हम लोग यहाँ पे इसको कट करेंगे। जब इसको कट करेंगे तो ये चिप्स के रूप में ये मटेरियल बाहर निकलेगा। तो ये क्या हुआ, ये मटेरियल कैसा था, अनवांटेड मटेरियल था, और जो टूल की सहायता से ये चिप्स के रूप में बाहर निकल रहा है। तो हम लोग कह सकते हैं कि metal कटिंग से हम लोग अनवांटेड मटेरियल्स को चिप्स के रूप में बाहर करते हैं, वर्क पीस से बाहर हटाते हैं। ठीक है, तो मेजर ड्रॉबैक क्या है इस प्रोसेस का? इस प्रोसेस का मेजर ड्रॉबैक है कि इस प्रोसेस में मटेरियल्स का लॉस होता है, लॉस ऑफ मटेरियल प्रोसेस है ये। ठीक है, आई होप कि आप लोग इतना समझ गए होंगे अच्छे से। तो ये कुछ इनपुट्स हैं, वो बस बस आप देख लीजिए एक बार, इसको आपको learn करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि इस पूरे कोर्स में मैं आपको यही सब पढ़ाऊँगा। इनपुट्स में देखिए आपको तीन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी metal कटिंग में। पहला machine, कौन-कौन सी machine हम लोग यूज़ कर सकते हैं, milling, shaper, planer, lathe, grinder और ड्रिलर। अगर आपको इन मशीनों के बारे में पता नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, मैं इस पूरे कोर्स में अभी आपको इन मशीनों के बारे में एक एक करके सारी मशीनों के बारे में जानकारी दे दूंगा। उसके बाद आता है टूल। आप टूल कैसा यूज़ कर रहे हैं, उस टूल की ज्योमेट्री कैसी है, उस टूल का मटेरियल कैसा यूज़ कर रहे हैं, मटेरियल इसका हार्ड है या सॉफ्ट है, हार्डनेस कैसा है, उसका कॉन्फ़िगरेशन कैसा है। तो इन सब चीज़ों पे हमारा machining डिपेंड करती है। तीसरी वर्क पीस। देखिए machining के लिए तीन ही चीज़ ज़रूरत पड़ती है। पहला machine, किस machine में आप machining कर रहे हैं, उस machine में कौन सा टूल यूज़ कर रहे हैं और उस टूल की सहायता से कौन सा वर्क पीस की machining कर रहे हैं। तो उस वर्क पीस में क्या क्या प्रॉपर्टी होनी चाहिए वो पता होना चाहिए आप लोगों को कि वो एफसीसी है कि बीसीसी है, वर्क पीस प्योर है कि नहीं है, सरफेस कंडीशन कैसी है और मटेरियल्स की प्रॉपर्टीज़ क्या है, ये सब आपको पता होना चाहिए एज अ इनपुट पैरामीटर। उसके बाद जो और पैरामीटर है, जो ये तो हुआ इनपुट पैरामीटर, अब आएंगे जो पैरामीटर जो machining में यूज़ होते हैं। तो machining में हम लोग जो जो पैरामीटर फाइंड आउट करते हैं, मतलब इतनी सारी चीज़ें आपको इस पूरे कोर्स में मैं आपको पढ़ाऊंगा। क्वेश्चन में आपसे या तो speed, feed, depth of cut, cutting fluid, cutting force, power, specific energy consumption, chip reduction ratio, chip thickness ratio, shear strain और सरफेस रफनेस, इन सभी चीज़ों से आपके क्वेश्चन बनने वाले हैं। तो ये एक एक चीज़ को मैं आगे इस पूरे कोर्स में डिफाइन करूंगा और बताऊंगा कि क्या चीज़ होती है और कहाँ यूज़ होती है। नेक्स्ट आता है work holding device. Work holding device में पहला होता है जिग, दूसरा फिक्चर और तीसरा चक। तो जिग आप जानते हैं किस लिए यूज होता था कि टूल को गाइड करने के लिए। जैसे आपको स्पेसिफिक पोजीशन पे मान लीजिए हमें इस वर्क पीस में यहाँ पे होल करना है, तो वर्क पीस को जो टूल होगा उसको गाइड करने का काम करेगा कि इस टूल को गाइड करेगा कि आपको यहीं पे होल करना है। तो जो गाइड करने का काम करता था वो जिग करता था। फिक्चर क्या करता था, आप यहाँ पे फिक्चर लगे होते थे तो वो इस वर्क पीस को होल्ड कर होल्ड करने का काम जो होता है वो फिक्चर का होता है। और चक क्या होता है, चक होता है मान लीजिए ये आपका सिलेंड्रिकल वर्क पीस है, इसको आपको लेथ में होल्ड करना है, तो उसके लिए हम लोग चक का यूज़ करते हैं। तो चक क्या होता है, ये ऊपर निकल जाता है, फिर हम लोग इस वर्क पीस को अंदर डालते हैं और फिर वापस इन दोनों को नीचे करके फंसा देते हैं, तो हमारा जो वर्क पीस है वो लेथ में फंस जाता है।
तो चक दो प्रकार के होते हैं, एक होता है थ्री जॉ चक, एक होता है फोर जॉ चक। थ्री जॉ चक मतलब तीन जॉ होते हैं उसमें, और जब तीन जॉ होते हैं तो ये सेल्फ सेंटर्ड होते हैं, मतलब अगर आप एक जॉ को ऊपर उठाएंगे तो दूसरा और तीसरा जॉ भी आपका ऊपर उठ जाएगा, तो इसलिए ये सेल्फ सेंटर्ड होता है। और फोर जॉ चक में चार जॉ होते हैं, तो इन चारों जॉ को अलग-अलग आपको ऊपर नीचे करना होता है, तो इसीलिए ये मैनुअल सेंटर्ड है, आपको मैनुअली सेंटर करना होगा इसके लिए। तो आई होप आप सभी लोग इसको समझ गए होंगे। इस पूरे लेक्चर में मैं आपको इतना समझाने वाला था, समझाना चाहता था कि Metal कटिंग क्या होती है और हम लोग Metal कटिंग से क्या-क्या, इस पूरे लेक्चर में क्या-क्या पढ़ने वाले हैं और क्वेश्चनों में आपका किन-किन टर्म से सामना होने वाला है, तो वो सभी टर्म मैं आपको इस पूरे कोर्स में बताऊंगा। तो अगर आपको अभी कोई डाउट हो तो आप मुझे कमेंट में बताएं और इस कोर्स को एंजॉय करें। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you.